अलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आप सब का या आपके अपने यूटूब चैनल स्टैडिक एफेप हैं दोस्तो प्रधान मंत्री नरेन रमोली इस मा अमेरिका की यात्रा पे होंगे दोस्तो इन सब तैयारियों के बीच रच्छा मंत्राले ने अमेरिका से MQ-9 प्रेडिटर ड्रोन खरीदने के सौधे को मंजूरी दे दी है तीन अरब डॉलर यानी 24,000 कुरोन रुपए के इस समचवते के तहट 30 प्रेडिटर ड्रोन खरीदे जाएंगे दोस्तो इस पर अभी अंतिम फैसला आना वाकि है अभी कैबिनेट दोरा फैसला लिया जाएगा दोस्तो इस ड्रोन को खास तोर पर चीन और पाकिस्तान की हरकत पर नजर रखने के लिए तैनात किया जाएगा बता दे कि MQ-9 बी ड्रोन MQ-9 रीपर का वेरियंट है जिसका उपयों हेल फायर मिसाइल के एक संसोधित स्वरूप का इस्तमाल करने में किया जाएगा MQ-9 बी के दो वेरियंट है एक है स्काई गॉर्जियन और दूसरा सी गॉर्जियन दोस्तो MQ-9 बी सी गॉर्जियन को खरीद को मनजूरी दी गई है रच्छा सुत्रों ने बताया कि ट्रिटर्ण ड्रोन के सौधे को रच्छा मंत्री राजनाज सिंग की धिक्षता में कुई रच्छा खरीद परिश्यत की बैठक में मनजूरी दी गई है दोस्तो रच्छा खरीद पर ने ने ले के लिए डी एस सी रच्छा मंत्राले में सर्वोच निकाय है सी सी एस दोरा उस पर अंतिम स्विक्रिती दी जाती है भारती नौ सेना को इस सौधेव से सबसे ज़्यादा फाइदा होगा उसे निगराने के लिए कुल 14 ड्रोन दिये जाएंगे दोस्तो इसके अलावा थल सेना और वाइव सेना को आठाठ ड्रोन मिलेंगे अमेरिका और इस्राइल के अलावा किसी और के पास इतने बहतरीन और आधुनिक ड्रोन नहीं है बता दे कि प्रधान मंद्री नरेंडर मोदी 21-24 जून तक अमेरिका के दोरे पर जाने वाले हैं वहाँ वाइट हाउस में अमेरिकी राश्पती जो बाइडन उनकी मेजबानी करेंगे दोस्तों हंटर किलर अनमेंड एरियल वेहिकल के इस ड्रोन की सबसे बड़ी खासियत है कि दुस्मन को इसके आने जाने की भनक तक नहीं लगती इस ड्रोन के पंखे की लंबाई 20 मीटर है जबकि इसकी लंबाई 11 मीटर है यह ड्रोन 35 घंटे लगातार उड़ान भर सकता है हवा में 444 किलो मीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है यह 50,000 फिर्ट की उचाई तक उड़ान भर सकता है ड्रोन हेल फायर मिसाइल वब बॉम समेथ 1746 किलो के वजन को अपने साथ लेकर उड़ने में सक्चम है दोस्तो एक बार उड़ान भरने के बाद करीब 1900 किलो मीटर तक निगरानी कर सकता है अन्ने ड्रोन की तुलना में अधिक दूरी तक उड़ान भरने और किसी भी एरक्राफ्ट की तुलना में मीशन को सफल बनाने में अधिक सक्चम है दिन होया रात स्कॉई गॉर्जियन और सी गॉर्जियन की मदद से ये किसी भी हालत में पूरी गतिस से साब वीडियो प्राप्ट कर सकता है दोस्तो MQ-9B ड्रोन को भारत के राष्टी सुरक्षा और रच्छा जरूरतों की दृष्टी से महत्यपूर्ण माना जा रहा है पर भारत की निगरानी तन्त में बड़ा बदला हुआएगा चीजों पर बारीकी से निगरानी रखी जा सकेगी भारती नौसेना इसके जरिये हिंद महसागर में गतिवीडियो पर भीपैनी नजर रख सकेगी दोस्तों इसी ड्रोन की मदद से अमेरिका ने दो आतंकी मारे थे सुलेमानी और जवाहरी को अमेरिका ने 3 जनवरी 2020 को बगदाद हवाई अड़े पर MQ-9 ड्रोन के जरिये मिसाइल हमले में इरानी कुट्स फोर्स के कमांडर कासिम सुलेमानी और इराकी पॉपुलर मोबिलाईजेशन फोर्स के डिप्री कमांडर अबु महदी अल मुहाडिस को मार गिराया था दोस्तो यही नहीं इस ड्रोन से अमेरिका ने अगस्त 2022 में अफगानिस्तान के काबूल में अलकाइदा के सरगना अयमान अलजवाहरी को धेर किया था इस ड्रोन से हेलफायर और एक्स नाइन मिसाइल दागी गई इसने एकदम सटिक मिसाना साथा तो दोस्तो आप सुंच सकते हैं कि कितना एकुरेट और कितना टेकनोलोजी से भरा हुआ है तो थैंक यू सो मज़ गाईस फार वाचिंग दे वीडियो लाइक शेर एं सुफ्रेबी चैनल थैंक यू सो मज़